हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Natasha family vlog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और टाइम यहाँ पर जो है साढ़े तीन बज गए हैं। सो बस यहाँ पर अभी भी मेरी पैकिंग ही चल रही है। मैंने पहले का ब्लॉग यहीं पर एंड किया था। तो टिक्कू को मैं जो है स्कूल से लेकर आ गई हूँ और यहाँ पर वैसे मेरी पैकिंग हो गई थी, पर मुझे समझ नहीं आ रहा था कि जो है ना कुछ दिन के लिए ही जाना है तो क्या लेकर जाऊँ क्या लेकर नहीं जाऊँ, तो उसी में कन्फ्यूज़न होता। फिर से मैंने एक बार जो है सारे कपड़े निकाल लिए हैं और मैं सोच रही थी कि जो है ना हाँ सिर्फ हम लोग आठ दिन के लिए ही जा रहे हैं तो ज़्यादा कपड़े ले जाकर क्या करूँगी, तो वही देख रही हूँ। पर सर्दियों का मौसम है तो बस काफ़ी सारे गर्म कपड़े भी रखने पड़े हैं और ग्वालियर में ना काफ़ी अच्छी ठंडी भी पड़ती है। तो बस बहुत कोशिश की मैंने कि मैं कम से कम कपड़े रखूं, पर जो है मैंने रख लिए हैं। पर सर्दियां ज़्यादा पड़ती हैं तो इसलिए वहाँ के लिए मैंने थोड़े मोटे स्वेटर जैकेट वगैरह रखी हैं और साथ में ही पास में थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो आप लोगों को वॉइस मेरी डिस्टर्ब कर रही होगी, पर मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा था। और मुझे आए हुए भी ग्वालियर में जो है चार से पाँच दिन हो गए हैं, फिर भी मैंने आप लोगों के साथ कोई ब्लॉग शेयर नहीं किया। पर बस अब मैंने सोचा कि ये जो है ना ब्लॉग आपके साथ शेयर करूं। और आप बस यहाँ पर जो है मेरी पैकिंग लगभग हो गई है और बस यहाँ पर जो है मैं ये सारे इनर वगैरह रख रही थी। और इसके बाद किचन में आ गई हूँ। तो बस रात के लिए ट्रेन में ले जाने के लिए मैं बना रही हूँ इडली, क्योंकि बच्चों को इडली बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस मैंने सोचा हल्की फुल्की इडली हो जाएंगी और साथ में ही गोभी की सब्ज़ी बनाऊंगी और उसके साथ में ही पराठे बना लूँगी। तो बस यहाँ पर जो है ना वही काम मैं जल्दी जल्दी कर रही थी और टिक्कू को मैंने अभी सुला दिया था, तो बस इसीलिए जो है थोड़ा सा मुझे यहाँ पर टाइम मिल गया है काम करने के लिए, वरना वो बहुत ज़्यादा परेशान करता है। तो बस ये मेरा फूल गोभी रखा हुआ था और बस इसे मैं यहाँ पे कट करती जा रही हूँ। साथ में ही रवे को मैंने जो है भिगो कर रख दिया है दही में, जब तक जो है दस मिनट के लिए अच्छे से फूल जाएगा। और यहाँ पर बस कोई आया हुआ था, डोरबेल बज रही थी तो मैं वही देख रही थी। तो मैंने देखा हस्बैंड आ गए हैं और टाइम ना चार बज रहे थे। तो बस मैंने कहा आज जो है ना इतनी जल्दी आ गए हैं क्योंकि हम लोग जा रहे थे। सो बस वही बातें कर रही थी और साथ में यहाँ पर जो है सब्जी भी कट करती जा रही हूँ और काफ़ी हरी सब्जियाँ मेरी रखी हुई हैं, पर अचानक से ही ना ग्वालियर जाने का प्लान बन गया है। तो बस मैंने सोचा अब जो है ना आकर रख बनाऊंगी। साथ में ही जो है मेरे हस्बैंड ज़्यादा नहीं बनाते हैं। और इसके साथ में मैंने थोड़ी सी यहाँ पे हरी मटर भी ऐड कर दी है। तब तक मेरी सब्ज़ी यहाँ पे बनती है और यहाँ पे मैं टिफ़िन वगैरह निकाल रही हूँ कि किस टिफ़िन में जो है ना मैं खाना लेकर जाऊँ। तो मैं वही देख रही थी, मैं यही कोशिश कर रही थी कम से कम जो है ना लगेज हो हमारे पास। जब भी मैं ग्वालियर जाती हूँ ना तो काफ़ी सारा सामान इकट्ठा हो जाता है। और अभी जो है सर्दियों का सीज़न भी है तो ब्लैंकेट वगैरह भी लेकर जाने पड़ेंगे। तो फिर भी मेरे जो है तीन बैग तैयार हो गए थे। और बस यहाँ पर जो है खाना मेरा बन गया है और साथ में ही बस यहाँ पर हस्बैंड आ गए थे तो कुछ काम थे तो उन्हें बताती जा रही थी, तो वो भी मेरी साथ में यहाँ पे हेल्प करते जा रहे हैं। और मैं आप लोग को बता दूँ, बस जब भी कहीं जाते हैं ना तो ऐसे ही परेशानी आती है। वैसे तो मेरा काम अच्छा हो रहा था, पर एंड टाइम पर जो है ना गैस यहाँ पर ख़त्म हो गई थी सिलेंडर, तो वो चेंज करना पड़ा तो और उसमें जो है ना रेगुलेटर अच्छे से लग नहीं रहा था, तो और लेट पे लेट हो रहा था, तो इसीलिए मुझे गुस्सा भी बहुत आ रहा था। तो बस यहाँ पर जो है सिलेंडर वगैरह चेंज किया तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग गया था। और बस यहाँ पर जो इडली का बैटर फूल गया है तो बस इसे मैं ना इडली के सांचे में भर के रख देती हूँ। और मैं क्यों जा रही हूँ ग्वालियर, मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ कि बच्चों की लग गई है विंटर वेकेशन, साथ में ही कुछ गुड न्यूज़ भी है, वो भी बहुत जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सो बस यहाँ पे जो है मैंने इडलियाँ रख दी हैं और मम्मी भी जो है लेकर जाएंगी पराठे वगैरह, सो इसीलिए जो है थोड़ा ही खाना बना रही हूँ। और बस यहाँ पर जो है मेरी इडलियाँ बन रही हैं, साथ में ही बनने के लिए रख दूँगी चाय, क्योंकि बस जो है हस्बैंड आ गए हैं तो मैंने सोचा जो है ना चाय बना लेते हैं, तो साथ में ही हम लोग जो है चाय पियेंगे। और किचन का काम मेरा लगभग कंप्लीट हो ही गया है। और इसके साथ ही बस यहाँ पर <clears throat> ये टिफ़िन देख रही थी, क्योंकि ज़्यादा टाइम से जो है ना मैंने साफ़ नहीं किए थे, तो वही देख रही थी इन्हें क्लीन करने की ज़रूरत तो नहीं है, तो बस मैंने उन्हें क्लीन करके रख दिया धूप में सूखने के लिए। और बॉटल वगैरह भी देख सकते हैं पीछे भर के रख दी हैं। और साथ में यहाँ पे चाय बन गई है तो बस उसको भी मैं छान लेती हूँ। और बस इसके बाद जो है बच्चों को उठा के रेडी वगैरह करूँगी, क्योंकि बच्चे भी बहुत परेशान करते हैं। तो बस यहाँ पर हम लोग बैठ के चाय पी रहे हैं, साथ में ही बस टिक्कू को भी उठा दिया था, क्योंकि अगर इसे मैं यहाँ पर जल्दी नहीं उठाती ना तो फिर ट्रेन में ये काफ़ी ज़्यादा परेशान करता। और अभी जो है ना ये ट्रेन में अच्छे से सो जाएगा। तो छोटों बच्चों के साथ ट्रैवल करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत भी होती है, तो बस इसीलिए मैं ट्रैवल बहुत कम करती हूँ। कहीं घूमने के लिए भी सोचती हूँ तो इसीलिए नहीं जाती हूँ, क्योंकि बच्चों के साथ बहुत दिक्कत होती है और बच्चे ना प्रॉपर अच्छे से ट्रेन में नहीं बैठते हैं। और टिक्कू तो हमारा बहुत ज़्यादा मस्ती करता है, तो बस यही सोच रही थी कि ये ट्रेन में अच्छे से चला जाए, क्योंकि बहुत टाइम के बाद हम लोग जो है ना अकेले ऐसे जर्नी कर रहे हैं। और फर्स्ट टाइम जो है मम्मी के साथ मैं इंदौर से ग्वालियर की जर्नी कर रही हूँ और दोनों बच्चों के साथ ये मेरी पहली ट्रेन जर्नी है। सो देखते हैं, बस यही टेंशन हो रही थी कि ये लोग परेशान ना करें, क्योंकि निक्कू के साथ तो मैंने काफ़ी ज़्यादा जो है ट्रेन में सफ़र किया है, पर टिक्कू हमारे थोड़े से मस्ती करते हैं ना, तो बस यही लगता है। और यहाँ पर बस हम लोग निकल गए हैं, तो जाते जाते भी यहाँ पर प्रॉब्लम हो गई थी, क्योंकि हम लोग थोड़ा सा लेट निकले और साथ में ही रास्ते में काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक भी मिला था। तो बस यही लग रहा था ना कि ट्रेन जो है हमारी निकल ना जाए, क्योंकि बहुत लेट हो गया था और इंदौर में काफ़ी ज़्यादा जो है सिग्नल वगैरह रहते तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। सो आगे ये मेरा भाई है और साथ में ही हस्बैंड बैठे हुए हैं, टिक्कू उनके साथ था।
सो बस अब देखते हैं हमारा सफ़र कैसा रहता है। और इसके बाद सीधे हम लोग पहुंच चुके हैं ग्वालियर। सो बस यहाँ पर देखिए हमारे टिक्कू कितने खुश हैं, क्योंकि टिक्कू को अभी इतना याद नहीं है कि जो है हम कब ग्वालियर आए थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा छोटा था और बहुत टाइम के बाद मैं ग्वालियर आई हूँ। तो बस इस बार टिक्कू भी काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और निक्कू भी बहुत खुश हैं, क्योंकि उसे ना ग्वालियर में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर यही जिद चल रही थी कि ये जो है ना बैग इन्हें ही आ, ले जाना है, और मैं मना कर रही थी कि बेटा अभी आप बहुत ज़्यादा छोटे हो और यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी आप देख ही सकते हैं, डबल डबल कैप जो है बच्चों ने लगा रखी है। तो बस पहली बार जो है सर्दियों के मज़े लेने के लिए मैं इन्हें लेकर आई हूँ ग्वालियर। वैसे तो इतनी ठंडी में मैं कभी नहीं आती हूँ, पर बहुत टाइम हो गया था, तो इस बार सोचा चलिए विंटर वेकेशन ना ग्वालियर में ही मनाते हैं। सो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे प्लेटफॉर्म पर कितनी ज़्यादा भीड़ है और काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, क्योंकि इंदौर और ग्वालियर में काफ़ी लोग ट्रैवल करते हैं, तो इंटरसिटी जो है हमेशा फुल ही रहती है। सो बस यहाँ पर ये निक्कू भी हैं, साथ में ही मम्मी आगे आगे जा रहे थे। और बस यहाँ पर मैंने सोचा थोड़ी सी क्लिप ना आप लोगों के लिए शूट कर लूँ, सो आप लोग भी ग्वालियर का वेदर एंजॉय कीजिए। यहाँ पर काफ़ी अच्छी ठंडी है, तो बस काफ़ी अच्छा लगने वाला है। और साथ में इस साल मेला भी लगा हुआ है, क्योंकि अभी कोरोना की वजह से दो साल से यहाँ पर मेला नहीं लग रहा था। तो देखते हैं अगर मेला अच्छे से लग गया होगा तो बच्चों को यहाँ पर मेला वगैरह भी दिखाऊंगी। सो और साथ में ही बस यहाँ पर हमारे निक्कू बड़े हो गए हैं, सो ये ट्रॉली बैग लेकर चल रहे हैं, साथ में ही पीठ पर जो है इसने बैग रखा हुआ है। तो बस अब लगने लगा है कि निक्कू थोड़ा सा बड़ा हो गया है, साथ में हेल्प वगैरह भी करता है। तो अभी आप देख सकते हैं ना यहाँ पर सबने काफ़ी अच्छी जैकेट पहनी हुई है और बहुत अच्छी यहाँ पर जो है ना सर्दी है। तो इंदौर में तो जो है इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं लगती है। और बस हम लोग बैठ चुके हैं ऑटो में, तो अब निकलते हैं हम घर के लिए, क्योंकि हर बार तो भाई लेने के लिए आता है, पर अब भाई भी जो है इंदौर में रहने लगा है, तो बस हम लोग ऑटो से ही जा रहे हैं। सो यहाँ पर ले रहे हैं ऑटो के मज़े, और हमारे टिक्कू को भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो मैंने भी कैप यहाँ पे लगा लिया क्योंकि मुझे भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सर्दी लग रही थी। और साथ में ही बस मम्मी भी बैठी हुई हैं, तो उन्हें भी अच्छा लग रहा है, क्योंकि ग्वालियर आकर मम्मी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पर हम कुछ बातें कर रहे थे, जिससे जो है ना मम्मी को थोड़ी सी हंसी आ गई। सो चलिए फ्रेंड्स, अब के इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करती हूँ। अगर आपको आज का मेरा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और जो भी मेरे चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर से मिलती हूँ एक न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय। और साथ में ही आने वाला ब्लॉग मैं आप लोगों के साथ मम्मी के घर का शेयर करूँगी। सो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।